नमस्कार दोस्तों, मैं भावेश मुलिया स्वागत करता हूँ आपके इस यूट्यूब चैनल में। आज हम देखने वाले हैं Bank of Baroda का एक personal loan रिलेटेड धमाकेदार ऑफर आया है। Personal loan bank of Baroda आपको घर बैठे दे रही है, नहीं आपको कोई ब्रांच विजिट करने की जरूरत है, ना ही कोई आपको डॉक्यूमेंट साइन करना पड़ेगा। डायरेक्ट personal loan का जो पैसा होगा वो डायरेक्ट आपके खाते में ट्रांसफर हो जाएगा। काफ़ी सिंपल और एकदम ईजी प्रोसेस है। आपको सिंपल अपने मोबाइल बैंकिंग जो आप यूज़ कर रहे हो Bank of Baroda का एम कनेक्ट प्लस, अगर नहीं कर रहे हो तो डिस्क्रिप्शन में मैंने नीचे लिंक दिया हुआ है कैसे मोबाइल बैंकिंग चालू करते हैं। मोबाइल बैंकिंग थ्रू ये loan अप्लाई करना रहेगा। loan का क्या टेनर होगा, क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट है, कैसे आपको loan रीपे करना है, क्या क्या टर्म्स एंड कंडीशन है, ये सब डिटेल आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो।
दोस्तों आप इस चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे Bank of Baroda related useful video आपको मिलती रहे।
सबसे पहले तो आपको अपना जो Bank of Baroda का एप्लीकेशन है मोबाइल बैंकिंग, वो आपको सिंपल ओपन कर लेना है। जैसे ही आप एप्लीकेशन ओपन करते हो उसके बाद लॉगिन कर आपको अपना पासवर्ड डाल देना है। पासवर्ड डालने के बाद कुछ आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा। इसमें आप देख सकते हो यहाँ पे डिजिटल loan न्यू एक ऑप्शन है। डिजिटल loan पे आपको सिंपल क्लिक करना है। जैसे आप डिजिटल loan पे क्लिक करते हो आपके सामने लिखा हुआ आएगा pre approve micro personal loan, उसके ऊपर आपको एक सिंपल क्लिक करना है। जैसे आप उसके ऊपर क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस टाइप का मैसेज शो हो रहा है, congratulation you may be now apply avail pre approve micro personal loan up to fifty thousand. मतलब कि मेरा पचास हज़ार तक का loan मेरा मंजूर किया है बैंक ने। और आप देख सकते हो यहाँ पे थोड़ी टर्म्स एंड कंडीशन है। ये pre approve limit can be from personal loan through mobile banking, minimum loan amount should be ten thousand. ये आप पढ़ सकते हो यहाँ पे। अभी यहाँ पे क्लिक टू प्रोसेस में कर रहा हूँ। अभी आप देख सकते हो पूरा प्रोसेस आ गया है, कैसे loan क्या अप्लाई करना है। आज मैं हम आपको मैं डिटेल में यहाँ पे प्रैक्टिकल करके दिखाने वाला हूँ। अभी स्टार्ट से शुरू करते हैं। मैक्सिमम loan अमाउंट पचास हज़ार, यानी कि मैं पचास हज़ार तक का loan ले सकता हूँ। यहाँ पे लिखा है मिनिमम अमाउंट दस हज़ार, दस हज़ार भी ले सकता हूँ और पचास हज़ार भी ले सकता हूँ। मुझे कितना लेना है यहाँ से मैं लिमिट सेट कर तक कर सकता हूँ। मानो कि मुझे छः हज़ार का लेना है, इक्कीस हज़ार का लेना, जो भी, मैं अभी यहाँ पे पचास हज़ार ही रखता हूँ फ़िलहाल। सिलेक्ट loan पीरियड, कितने टाइम के लिए आपको loan लेना है, तीन महीने के लिए, छः महीने, नौ महीने, बारह महीने, अठारह महीने, जो भी आपको loan का पीरियड सेट करना है वो यहाँ से आप सेट कर सकते हो। मैं यहाँ पे अठारह महीने सिलेक्ट कर रहा हूँ।
जैसे हम महीना सिलेक्ट करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे सारे कुछ फीचर्स आ गए हैं। इंटरेस्ट रेट कितना होगा, सिक्सटीन परसेंट इंटरेस्ट रेट है। हर महीने ईएमआई कितना आएगा, तीन हज़ार एक सौ बयालीस। पहला ईएमआई कब कटेगा, सोलह एक, यानी कि आज से एक महीने बाद पहला ईएमआई कटने वाला है। और लास्ट ईएमआई कब, और जो पैसा है loan का होगा वो कहाँ पे क्रेडिट होगा। ये मेरा सेविंग अकाउंट है, उसमें ये पैसा क्रेडिट हो जाएगा। अगर मैं ईएमआई जो टेनर है वो कम करता हूँ बारह महीने, तो आप देख सकते हो ईएमआई का जो है वो बढ़ जाएगा ईएमआई, और ये बारह महीने में ख़त्म हो जाएगा। अभी आप यहाँ से भी सेट कर सकते हो, मानो कि आपको loan लेना है तीस हज़ार का, अभी ज़रूर नहीं है आपको पचास हज़ार रुपये की, तीस हज़ार का ही loan लेना है अठारह महीने के लिए। आप देख सकते हो तीस हज़ार का अगर मैं loan लेता हूँ अठारह महीने के लिए तो उसमें अठारह सौ पचासी रुपये का हफ्ता आएगा। इंटू ट्वेल्व करके आप इंटरेस्ट कितना आपको पे करना होगा आप निकाल सकते हो। काफ़ी सिंपल प्रोसेस है, आप देख सकते हो कुछ भी नहीं करना है, नई डॉक्यूमेंट साइन करना है, नई ब्रांच विजिट करना है, डायरेक्ट आप प्रोसेस करोगे सीधा खाता में पैसा चला जाएगा। अभी प्रोफाइल डिटेल में यहाँ पे आपको शो कर रहा होगा आपका नाम। अभी एक खास है, आप कोई भी loan लेते हो जनरली हमारा सबका एक ही हैबिट होता है, साइन कर देते हैं loan के डॉक्यूमेंट पे, पढ़ते नहीं है क्या है क्या कंडीशन है। यहाँ पे मैं आपको दिखाने वाला हूँ क्या क्या कंडीशन है, थोड़ी बहुत कंडीशन आप देख लीजिए। और जो जो भी personal loan अप्लाई कर रहा है वो तो इसको हंड्रेड परसेंट पढ़ लीजिए कंडीशन, क्योंकि आपको काम लगेगा। आप देख सकते हो पहले प्री अप्रूव loan एटीन मंथ का है, E M I processing charge, any expect clearance, bank has to sole right disciplinary action अगर आप पढ़ते नहीं हो, ये ऑथोराइज प्री अप्रूव माइक्रो, ये बहुत सारे कंडीशन जो लीगल मैटर भी है, जो ये एक्ट है, I understand the concern failure हो, अगर मैं ईएमआई नहीं भरता हूँ तो इस एक्ट के तहत मुझ पर कार्यवाही हो सकती है। ये बहुत सारे, अगर मैं लेट इंस्टॉलमेंट पे कर सक तो दो परसेंट इसमें पैनल इंटरेस्ट लगेगा। ये आप देख सकते हो बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन है। अगर आप loan लेना चाहते हो तो एक बार ये टर्म्स एंड कंडीशन ज़रूर पढ़ी पढ़ लीजिएगा, क्योंकि आपको फ्यूचर में कोई क्वेरी नहीं रहे और कोई दिक्कत नहीं रहे। इसके बाद आपको सिर्फ गॉट इट करना है, पढ़ लिया, अभी यहाँ पे एक्सेप्ट करके प्रोसीड करना है। और एक बात आपको ये बता देना चाहता हूँ, अगर आप loan ये लेते हो तो आपका एक loan अकाउंट नंबर जनरेट होगा। वो loan अकाउंट नंबर आप यहाँ एम कनेक्ट प्लस से भी देख सकते हो और ब्रांच में जाके भी आप पूछ सकते हो। अगर आपको loan जल्दी पे करना है, मानो कि आपको अठारह महीने नहीं चलाना है और जल्दी पे करना है तो भी आप पे कर सकते हो। काफ़ी सिंपल एकदम प्रोसेस है। अभी मैं यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ, जो देखो आ गया मेरा नाम वगैरह, loan की लिमिट कितनी है, कि कौन से खाते में पैसा जाएगा, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट है, अठारह महीने का, ये अठारह सौ रुपये का कुछ हफ्ता आएगा। E M I start date end date अभी कंफर्म करते हैं। यहाँ पे मैं अपना एम पिन डालूंगा तो तुरंत loan मेरा सैंक्शन होकर सीधा पैसा खाते में चला जाएगा। लेकिन फिलहाल अभी मुझे कोई loan की ज़रूरत है नहीं, इसलिए मैं यहाँ पे एम पिन नहीं डाल रहा हूँ। अगर आपको loan की कोई रिक्वायरमेंट है personal loan की, तो आप इस तरह से आप loan ले सकते हो। तो चलो दोस्तों, मिलते हैं फिर से एक नए वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद।